तो दोस्तो मेकर इंडिया इनिशेटिव को एक काफी बड़ा और बुष्ट मिल चुका है जैसा कि आपको पता ही होगा कि COVID-19 के बास से ही दुनिया की काफी बड़ी बड़ी कमपनीज ने चाइना को छोड़ कर दूसरी कंट्रीज में अपनी फैक्टरीज को लगाना शुरू कर दिया है और शिफ्ट भी कर रहे हैं और इसी कड़ी के अंदर अमेरिकन जाइंट कमपनी एपल ने भी चाइना को एक काफी बड़ा जटका दे दिया है दरसल एपल अपनी एक और मैसिव स्पेर पार्ट की फैक्टरी लगाने वाला था चाइना के अंदर लेकिन यह अपनी स्पेर पार्ट मैनफेक्टरिंग के लिए जिसके अंदर दुनिया की काफी बड़ी बड़ी कमपनीजने पार्टिशिपेशन किया था बट हमारे दिल की इस कंपनी ने इस कंट्रेक्ट को अपने नाम कर लिया because of competitive price अब इस सूरत बेस कंपनी को एक बहुत बड़ी opportunity तो मिली ही है और Apple अपने सभी contract को remove कर देगा Chinese spare part manufacturer के साथ तो obviously इस company को अब काफी ज़्यादा benefit तो मिलेगा ही साथ में हम लोगों को भी काफी ज़्यादा benefit मिलेगा क्योंकि अब काफी ज़्यादा jobs भी create हो जाएंगी इसी time पर एक और अच्छी खबर हमें सुनने को मिली है कि जो Apple है वो अपने airports को भी manufacture करने वाला है इंडिया के अंदर और Rooters के मताबिक एक Japanese website ने तो यह भी claim किया है कि Apple अपने airports के साथ साथ beats के headphone को भी इंडिया के अंदर ही manufacture करने वाला है और आपको शायद यह बात भी पता नहीं होगी बट अब तक इंडिया से वन बिलियन डॉलर तक के स्मार्टफों को export भी कर चुका है एपल अपने flagship डिवाइस जैसे की iPhone 14 iPhone 13 इंडिया में manufacture कर रहा है वैसे एपल 2017 में भी अपने iPhone को manufacture करता था इंडिया के अंदर लेकिन वह लो डिवाइस होते थे यानि कि जो पुराने डिवाइस हो चेके हैं जैसे की iPhone 6 iPhone 8 लेकिन जैसे जैसे एपल जैसे बड़ी बड़ी companies अपनी factories को चाइना से इंडिया में shift करेंगी तो government का जो एम है 2026 तक कि 126 बिलियन डॉलर तक हम export करेंगे स्मार्टफोन और electronic डिवाइस के अंदर वह शायद complete हो जाएगा वैसे आपकी क्या राय इन सब चीजों को लेकर हमें कमेंट में जरूर बताना बाकी वीडियो चलेगी हो तो वीडियो को लाइक करते हो जाना चैनल को सब्सक्राइब कर देना मिलते हैं नेक्स वीडियो में कर दो